ओम शांति। सुख क्या है, किससे और क्यों चाहिए? सुख क्या है, किसे और क्यों चाहिए? सुख आत्मा की एक वो अवस्था है जब वो देह में है, परंतु हलचल नहीं। कोई दुनिया की वस्तु के प्रति कोई इच्छा नहीं है। कोई दुनिया में आंखों से दिखाई देने वाली चीज से भय, नफरत, ईर्ष्या नहीं। अब क्यों चाहिए? क्योंकि इन्हीं के पीछे भाग भाग कर दुनिया की नाशवान चीजों के प्रति आकर्षित होकर दौड़ दौड़ कर अपनी हालत खराब कर दी। जितना इनके पीछे भागे हैं उतना टेंशन बढ़ाई है, उतना अपने जीवन में दुख बढ़ाया है। आज वो हालत हो गई है कि दुख को ही दुनिया सुख समझ बैठी, इतनी अभ्यस्त हो गई है। जैसे कुत्ता जब हड्डी को चबाता है, खून उसकी जबड़ों में से आ रहा होता है, उसके दांतों में से निकल रहा होता है, वो समझता है इस हड्डी में से खून आ रहा है।
दुख का अभाव सुख है। दुख को तो आप सारे समझ सकते हैं, और इस दुख व सुख को अनुभव करने वाली आत्मा है। सभी उस परम पिता परमात्मा को पुकारते हैं कि हे दुख हरता सुख करता आओ, हमें इस दुख की दुनिया से छुड़ाओ। तो परम पिता परमात्मा आकर कभी छुड़ाया होगा ना, तभी तो उसको पुकारते हैं। और सारे संसार की आत्माओं की पुकार सुनकर, क्योंकि सब दुखी हैं, नानक दुखिया सब संसार, परमात्मा आकर सबको सुखी बनाने की विधि सिखाते। परमात्मा कहते, बच्चे तुम्हारे दुख का पहला कारण है कि तुमने अपने आप को क्या समझ लिया? इस शरीर की जगह पर आत्मा, आत्मा की जगह पर शरीर समझ लिया। वास्तव में तुम आत्मा हो, परंतु तुमने मान लिया है कि मैं शरीर हूं। ये सबसे बड़ा दुख का कारण है। अब इस सच्चाई को अनुभव करो, आप ये शरीर नहीं हो, आप इस शरीर को चलाने वाली आत्मा हो। आप देख रहे हैं ये हमारे सामने बाबा ने, परमपिता परमात्मा ने जो चित्र बनाकर समझाया है कि देखो, एक है ये शरीर जिसमें आत्मा नहीं है, जिसे दुनिया वाली गीता में भी लिखा गया, आत्मा जब शरीर में प्रवेश करती है, शरीर जमा आत्मा, तो इसे कहा जाता है जीव आत्मा। अब जीव आत्मा शरीर को कहा जाता है जीव, जीव जमा आत्मा, जीव आत्मा। ये है शरीर, बिना आत्मा के शरीर, इसमें जब जमा आत्मा हुई तो इसे कहा जाता है जीव आत्मा। बहुत सिंपल बात समझनी। हम इस समय जीव आत्मा है, ये हमारा शरीर है इस संसार में पार्ट बजाने के लिए, परंतु गलती से मेरे शरीर को मैंने मैं शरीर समझ लिया। ये सबसे बड़ी पहली गलती हुई जिसके कारण हम क्या हुए? दुखी। आप परमात्मा कहते बच्चे तुम इस शरीर को चलाने वाली आत्मा हो। आप आत्मा का इस शरीर में स्थान है भ्रिकुटी। इस भ्रिकुटी को भी ध्यान से समझना है। आत्मा का स्थान है यहाँ जहां दोनों आंखों के बीच में ब्रेन से ऊपर लगभग तीन से ढाई से तीन इंच, किसका सिर छोटा बड़ा हो सकता है, जहां रीढ़ की हड्डी जाकर इस ब्रेन को उठाती है, अपने ऊपर टिकाती है, जहां ये खोपड़ी घूम रही है उस सेंटर पॉइंट में, क्योंकि सारे बॉडी के जो मैसेज हैं वो यहां से ब्रेन में जाते हैं, जो हार्ड डिस्क है जहां वो रिकॉर्ड होते हैं, उन सब को रीड करना, सेट करना, अपनी जगह पर रखना कंप्यूटर के अंदर ये आत्मा का रोल है। जैसे कंप्यूटर संचालक हार्ड डिस्क में फाइल के अंदर अपने डाटा को रखता है, ऐसे डाटा अलग, ऑपरेटर अलग, कंप्यूटर अलग, ऑपरेटर अलग, इसी प्रकार शरीर अलग और इस शरीर को चलाने वाला आत्मा अलग। तो आत्मा इस ब्रेन के अंदर क्या कहाँ रखना है, कैसे रखना है, वो सारा काम करता है।
तो बाबा ने हमें समझाया, तुम आत्मा हो, तुम ये शरीर नहीं हो, तुम अमर हो। तो पहला भय खत्म कि मुझे मरना ही नहीं है। फिर परमात्मा ने कहा, बच्चे तुम्हें तो अग्नि जला नहीं सकती, वायु सुखा नहीं सकती, शस्त्र काट नहीं सकता। अरे मैं अमर आत्मा हूं, मैं कभी मृत्यु को प्राप्त नहीं होती हूं। फिर परमात्मा ने समझाया, बच्चे तुम आत्मा अपना पार्ट लिखती हो, अपने रोल को आपने लिखा है, मैंने किसी का रोल नहीं लिखा। अच्छा, तो रोल लिखने का तरीका क्या है? परमात्मा कहते जैसे अभी आप कर्म करेंगे वैसा आपका रोल हो जाएगा। अच्छा, अपने कर्मों पर अटेंशन दो, कैसे कर्म करने हैं, कैसे कर्म नहीं करने हैं। तो परमात्मा ने बड़ा सिंपल सा फार्मूला दिया, ना दुख दो ना दुख लो, सुख दो सुख लो, तो आपका जीवन सुखी हो जाएगा। आपको सुख चाहिए तो पहला काम करो कि किसी को दुख मत दो। अच्छा चलो ये तो बात बहुत अच्छी है, मैं दुख नहीं दूंगा। दुख ना लो ये कैसे होगा? परमात्मा कहते बच्चे जो कुछ भी तुम्हें मिल रहा है वो इस संसार में आकर तुमने दिया है। अब जो तुमने दिया था वो तो लेके जाना पड़ेगा और जो लिया है वो देना पड़ेगा, हिसाब तो बराबर करना पड़ेगा। अब जो परम धाम से आने के बाद आपने दे दिया था वो तो आपको लेना ही लेना है ना। अच्छा ठीक है, मेरा दिया हुआ मुझे मिल रहा है, मेरा कर्जा उतर रहा है, हिसाब बराबर, तो मुझे दुखी होने की जरूरत नहीं है। दुख देना नहीं, दुख लेना नहीं। अब लेना नहीं, अब सुख लेना है। कोई भी दुख दे रहा है मैंने समझना है बहुत अच्छा हो, ये क्या हो गया? सुख लेना। और सबको अब देना क्या है? सुख देना। ये है अपना सुखी जीवन लिखने की वंडरफुल विधि।
तो परमात्मा सुख देता नहीं, सुख कैसे आप अपने जीवन में लिख सकते हैं उसकी विधि सिखाते हैं। आप आत्मा हो, आपको सुख चाहिए तो सबको सुख दो और सुख लो। के और अच्छी तरह से इसे समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न हो तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।